तोयोटा यारिस और पॉपजी मोबाइल को प्रेसेंट्स ब्रेकिंग पॉइंट हाई अल्टिटूड वाफेर स्कूल गोबावद बाई वीव वी एलेवन प्रो पॉलिसी बाजार डॉट कॉम और एल एल आई सी हौज में एंडूरंस रन का ये आखरी पड़ाव है जैसे जैसे हम फिनिश लाइन के करीब पहुंसते जाते हैं हमारे अंदर जोश बढ़ता चला जाता है और ये ट्रेंड डॉग्स भी इन नौजवानों का होसला बढ़ाने के लिए मौजूद है आखरी दस से पंदरा मिनट में मैंने अपनी पूरी जान लगा दी जोश का ये दरावना एक्सपीरियंस था मुझे लग रहा था कहीं मुझे चोट ना आ जाए मेरा घुटना ना मुढ जाए पहाड़ी से लगातार पथर गिर रहे थे और हर पल पीछे से कोई ना कोई आवाज लगा रहा था पत्थार पत्थार हर बार पीछे मुढ कर देखना पड़त अब एक किलोमीटर ही बचा है और जूजने की ताकत उभर आई है रेस के आखरी हिस्से में रास्ता एकदम सीधा था पर तब तक सब ठक चुके थे बस अपने शरीर और अपनी इच्छा शक्ती के दम पर ही आगे बढ़ रहे थे फिनिश लाइन विजेताओं का इंतजार कर रही है और एक योधा ने सारी हदों को पार कर लिया एक घंटे 49 मिनिट और 23 सेकंड का समय निकाला ये एक नया रेकॉर्ड है मैंने इतना सोचा भी थे कि मैं लगो कि नंबर बन पर आ जाँगो कि काफी मतलब जिसको बोलते है ना काफी अच्छा कंपडिशन थे कमसे कर लगो कि तो पांच छे जो थे ना इतना तगड़ा कंपडिशन रहता थे जैसे ही हमारा रन खत्म हुआ मैंने देखा कि फिनिश लाइन हमारे ठीक सामने है मैंने अपनी बची खुची ताकत लगाई और फिनिश लाइन की तरफ दोड़ पड़ा लाइन क्रॉस करके ही मुझे चैन की सांस मिली इन्होंने अपने कीमती टोकन जमा करवा दिये हैं जो 9000 फुट की उचाई पर इन्होंने अपने खून पसीने से कमाए थे बैक का वजन किया जा रहा है ताकि सारा हिसाब एकदम सही रहे रेस में पस्त हुए फौजियों ने चैन की सांस ली और वो अपने इस एक्सपीरियंस को कभी नहीं भूलेंगे सबसे अच्छा तो तब लगा जब हम फिनिश लाइन तक पहुचे सब बहुत ज्यादा खुश थे और फाइनली एक इंस्ट्रक्टर ने मेरा बैग उतारा अब ये लोग बदल चुके हैं सुभाय रेस शुरू होने से पहले ये कुछ और थे अब कुछ और हैं मैं सोच रहा था कि स्वेलिंग और इतने सारे वजन से रेस पूरी कैसे होगी पर रेस पूरी हो गई और मैं बहुत खुश हूँ डॉग्स भी रेस पूरी होने की खुशी मना रहे हैं फॉजियों ने अपनी पूरी ताकत फाइनल एंडूरंस रन में जोग दी थी कुछ लोगों को इसकी भारी की मत चुकानी पड़ी है शुरुआत में मुझे लगा था कि मैं इसमें टॉप टैन में तो जरूर आऊंगा लेकिन बात में मुझे ये रियलाइज हुआ कि मैं ये नहीं कर पाऊंगा क्योंकि मुझे डी हाइडरेशन होने लगा था यहां के वेदर और हाइ अल्टिट्यूड एरिया में इतना आसान नहीं होता सवाइव करना हम जोर लगा ही नहीं पाते है इतनी उजाई पर आपकी हिम्मत आपका साथ छोड़ देती है और सांस लेने में भी तकलीफ होने लगती है फिनिश लाइन देखते ही मुझे ऐसा लगा कि मैं ये रेस पूरी कर लूँगा फिर मैं ब्लैक आउट हो गया और मुझे कुछ दिखाई नहीं दे रहा था फिर उसके बाद तो मुझे याद ही नहीं कि क्या हुआ और के इस योद्धा ने फिनिश लाइन पार की अपने शरीर को इच्छा शक्ती पर हावी नहीं होने दिया यहीं है एक पहाड़ी योद्धा की सही निशानी अब थोड़ा सुकून मिल रहा है और वक्त है एक दूसरे की पीठ थप थपाने का मेरा टागेट था पचास का पर मैं 61 तक पहुँचा मेरे ख्याल से ये भी काफी है कभी-कभी तो आपको लगता है कि आपके अंदर वो बात है और कभी-कभी ऐसा लगता है कि अब बस बहुत हुआ मैं नहीं कर पाऊंगा अठारा किलो मीटर की इस रेस ने इनहें पहाड़ी योधा बनने का गुर सिखा दिया है अगर आप में है दम तो लहराएगा काम्याबी का परचम ट्रेनिंग को इस तरह से डिजाइन किया गया है कि मन कभी भी नहीं कहता कि बस अब बहुत हो चुका है हमें फिनिश लाइन तक पहुँचना ही होता है फिर चाहे आपको कितना भी दर्द क्यों न हो रहा हो मेरे ख्याल से इस रेस का मकसद है कि आप अपनी मानसिक सीमाओं के पार जाएं तब जो चुनावती आपके सामने होगी आप उससे पूरा कर पाएंगे यही इस रेस का मकसद था और मैंने इसे अच्छी तरह से पूरा किया दुनिया के सबसे मुश्किल वारफेर स्कूल में ये तो इनकी बस एक शुरुवात है आने वाले हफ्तों में इन्हें कई मुश्किल हदों को पार करना होगा इन्हें अपने हुनर को ऐसा तराशना होगा जो इन्हें बेमिसाल बना दे और निडर भी ये अपनी इच्छा शक्ती और द्रड निश्चे से हिमाले की चोटी पर भारत का पर्चम लहराएंगे और बनेंगे पहाडी योध्धा झाले इन्हें बने ट्रड बने और दो प्राशना है